बढ़ती कुरोना स्क्रमन को रोखने के लिए मत्यप्रदेश की सरकार नहीं पहल करने जा रही है। कुरोना को रोखने के लिए ग्रह मंत्री रक्टर नोरतम मिसरा ने बड़ा एलान किया है। मास्क नहीं पहनने वाले लोगों को रोखकर उनका एक फोटो किते जाएगा और उस फोटो के निचे लिखा जाएगा कोरोना मेरा यार समाज से नहीं है प्यार। नरतम का मानना है कि इस प्रियोग के माध्यां से लोगों को इस बात का एसास होगा कि वह मास्क न पहन का कितना बड़ा अप्रास समाज के प्रति कर रहे हैं। और ऐसे लोगों को देखकर उन लोगों को भी समझ आएगी जो मास्क नहीं पहनते हैं। वेवी मास्क पहनने के लिए प्रेरित होईंगे। बतादे मध्यप्रदेश में रवियार को टोटल लोगडाउन के बावजुद भी इस्तिति में सुधान नहीं है। एक बार फिर 1502 लोगों की रिपोर्ट पॉजट्टिव आई है। लोगडाउन के बावजुद भापाल में 356, इंदोर में 350 और जवलपूर में 102 नई केसों की प्रुष्टि हुई है। इसके अलवा बुरानपूर भापाल में एक-एक मरीजों की मुट की खवा सामने आ रही है। जिसके बाद कोराना गाइडलाइन को लेकर सक्त नियम बनाए गए है। साथ ही अब राज्यु सासंद्वारा लोगों को जागुरु करने के लिए नवीन पहल की जारी है। जो नई थमा उसने थमा हुआ देखा। तो पूशा क्या हुआ। यह पूशा तो पता चला कि लापरवाही बरदास्त नहीं है। करोणा से अगर प्यार है तो समाज का बहिस्तार है। ऐसे व्यक्ति जो मास्क नहीं लगाएंगे। आज से हम खुलिस रुखा के लोगों से भी कहेंगे। कि ऐसे लोगों की सेल्फी कैच के यह स्लोगन लिखें। इन्हें करोणा से प्यार है और समाज के द्वारा बहिस्कार है। जब यह चलेगा तो सबाबिक रूप से जागरूपता बढ़ेगे। यह गांधी बादी तरीका है। मानव करोणा मानव बन के नबगों में कोई है। अगर वो संक्रमित है और घूम रहा है। आप देखें बोपाल की नोर की आज 3-4-400 मामले रोज निकल रहे। अगर यही स्पीड रही तो पुरानी इस्तिती में पहुंचने में देर नहीं लगती है। और इसलिए पूरे प्रदेश से कर्वत दिप्रातना कि सारी सामधानियों का ग्रह भवात के द्वारा जारी किये quelques-60 के इंचर्कार के नियुका Сп . सारे मेले जो बड़े-बड़े आयोजन थे कारीला-माता जैसा ग्वालियर का मिला जैसा इस सब पर रोक लगाने का सरकार ने क्रेव मादने तरह किया है इस तरह के जहां पर संडे का कर्फ्यू है 20 से ज्यादा केस आ रहे हैं वहाँ पर अंतिम्यात्रा में साधी विवाः पंसन समारो कोई भी धार्मिका हो जन किसी भी धर्मका किसी भी धर्मका हो इन इस सबक्तियों बिना अनमति से करने पर रोक लगा दी गई है जहां पर सहीदों के चरणों में नमन सरदार भगत सिंग के चरणों में राजगुरू सुखडेव के चरणों में नमन जिनके कारण से हमें आजादी मिली आज कि तिनोंने फासी देदी गें वो प्रूर दिन है जब कराल काल के गाल में हमारे शहीद समा गए तो आज उनको नमन करने संडे के संडे तो लागबाउन का अभी दो तीन शेरों में विचार है पूरे प्रदेश में नहीं है और जैसा मैंने संख्या बताई यहां 20 से कम केस हैं वहां तो कदाप ही नहीं कि अवारों तो झाले कि नहीं है यहां यहां पारों तो के संग्या बताइस नहीं है यहां बद्दिश में